हेलो स्टूडेंट, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम BSc part first के फर्स्ट पेपर के टैक्सोनॉमी वाले पार्ट में वर्गिकी, पदानुक्रम और पंच जगत संकल्पना के बारे में अध्ययन करेंगे। तो हमें ये पता है कि टैक्सोनॉमी हायरार्की जो होती है वो उसके पहले वीडियो में हमने आपको बताया था कि नोमेनक्लेचर है इसकी, द्विनाम पद्धति, त्रिनाम पद्धति के बारे में हमने समझाया था। उसी क्रम में वर्गीकरण करते समय उन्हें विभिन्न श्रेणियों और समूहों में, स्पीसीज में विभक्त किया जाता है, तो इन्हें वर्गक या टैक्सा कहते हैं। वर्गीकरण करते समय इन वर्गकों को एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित किया जाता है और इससे इस तरह से किसी जीव का वर्गीकरण पदानुक्रम वर्गीकरण कहलाता है। एक अरेंजमेंट है, it is the arrangement of particular animal to classify different species. Carolus Linnaeus के बारे में अपन बात करें तो इन्होंने सभी मिलती जुलती जातियों स्पीसीज के लिए जेनेरा या श्रेणी स्पीसीज बना करके टैक्सा में बांटा था, टैक्सा में बांटा था। टैक्सा वर्ड यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। तो टैक्सा पहले भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ कि टैक्सा वर्ड इंपॉर्टेंट है और इन्होंने विशेष स्पीसीज को टैक्सा में बांटा था। तो इसी क्रम में हम आगे बात करेंगे तो निश्चित रूप से हम कहेंगे कि संरचनात्मक पर निर्भर इस वर्गीकरण को आधारित किया और धीरे-धीरे वर्गीकरण की प्रणाली में सुधार करते हुए इसमें छह क्रमबद्ध समूह नामों को वरीयता दी जाती है। सिक्स वर्ग इसमें बांटे गए हैं, क्रमबद्ध समूह हैं जिनको अपन प्रायोरिटी पर रखते हैं, जो यूनिवर्सल है और ऑल ओवर वर्ल्ड में ये जाना और समझा जाता है। First phylum, class and order and species और वंश के नाम से इसको जानते हैं। तो ये जो एक व्यवस्था है संघ, वर्ग, क्लास और ऑर्डर और वंश जाति की, इसके अतिरिक्त भी कुछ अन्य समूह भी बनाए गए हैं, जैसे सब फाइलम भी बनाया गया है, क्लास के बीच में शाखा है और वर्ग और गण के बीच में हम इसको और भी क्लासीफाई कर देते हैं। को ऑर्डर है, सब ऑर्डर है, कुल और वंश के बीच में विभाग, कोटि और अन्य श्रेणी भी अन्य समूहों को पुनः विभाजित करने के लिए क्रम में लिए जाते हैं, परंतु इनका उपयोग आवश्यक नहीं है। बहुत सारी चीज़ों में ये संभव नहीं है कि हम सभी को इसमें शामिल करें, परंतु जो इम्पोर्टेंट फैक्टर ये है कि निश्चित रूप से ये छोटे-छोटे जो भाग हैं वो ज़रूर शामिल इसमें किए जाएंगे। इसी क्रम में हम चर्चा करेंगे कि स्पीसीज़ की जो टाइप है, what is the type of the species. तो अनिषेक जातियां हैं वे जातियां जिनमें कि अलैंगिक प्रजनन होता है, निषेक जातियां जो लैंगिक प्रजनन करती हैं और बायोलॉजिकल स्पीसीज कहलाती हैं। ऐसी दो या दो से भी अधिक स्पीसीज हो सकती हैं जो एक ही स्थान पर पाए जातियां भी कहते हैं। समस्थानिक जातियों का नाम जिसमें ले, ले सकते हैं, इन्हें सिम्पेट्रिक कह सकते हैं। विस्थानिक का नाम अगर लेते हैं तो दो या दो से अधिक जातियां भिन्न भिन्न आवासों और समूहों में पाई जाती हैं, तो इसका भी एक जिक्र यहाँ पे हम कर सकते हैं। नेक्स्ट इसमें अपन चर्चा करेंगे समकालिक जातियों की, जैसे एलोपेट्रिक स्पीसीज जातियाँ जो एक ही स्थल पर पाई जाती हैं और असमकालिक जातियाँ जो विभिन्न कालों में पाई जाती हैं। अच्छा, एक नेक्स्ट एक स्पेशल आपकी बात करें तो सिबलिंग जातियाँ भी हैं, ऐसी जातियाँ जो रचनात्मक रूप से समान होती हैं और जो पास-पास दोनों में पाई जाती हैं। पुरा जातियों में ऐसी जातियाँ जो पृथ्वी पर जीवाश्म के रूप में विद्यमान हैं, जैसे आर्कियोप्टेरिक्स की बात अपन करें तो ये जीवाश्म के रूप में ही माना जाता है। और बहुल्य प्ररूपी जातियाँ ऐसी जातियाँ जिनकी एक या एक से अधिक प्रजातियाँ मिलती हैं। नवजीव विज्ञानी जातियाँ वे जातियाँ जो आजकल जीवित रूप में मिलती हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट जो कंसेप्ट हैं, that is the concept of the species of different extinct और एलाइव। अब अपन पंच जगत संकल्पना की बात बात करेंगे। फाइव किंगडम संकल्पना है ये। एक लंबे समय तक जीवों को केवल दो समुदायों, जंतु और वनस्पति में रखा गया था और इन दोनों समुदायों के बीच मूल अंतर भोजन ग्रहण करने की विधियों पर आधारित था। प्राय पौधे अपना भोजन स्वयं प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा बना लेते थे, इसलिए उन्हें ऑटोट्रॉफिक यानी कि स्वयं पोषित इनको नाम यहाँ दिया गया था। तो जंतु अपना भोजन स्वयं नहीं बना पाते और वह पौधों पर अपने भोजन के लिए निर्भर रहते हैं, इसलिए इन्हें परपोषी भी नाम दिया जाता है। तो एनिमल अपने भोजन की खोज में एक स्थान से अगर दूसरे स्थान में गति करते हैं तो इसके लिए उनमें विकसित एक नर्वस सिस्टम पाया जाता है।
गति करने के लिए भी गमन वाला एक तंत्र भी मिलता है, परंतु पौधे अपने भोजन स्वयं नहीं बना सकते, उन्हें, उनमें गति नहीं होती, लेकिन सभी जीवों को केवल जंतु और पौधों में वर्गीकृत करना तर्कसंगत नहीं है। ये एक्चुअली जस्टिफाई नहीं होगा कि हम सभी चीज़ों को केवल एक पौधे में और एक जंतु में मान लें, तो इसको हमें विशेषीकृत रूप में कुछ करना पड़ेगा, इसको और क्लेरिफाई करना पड़ेगा, माइन्यूटली इसको लेना पड़ेगा, क्योंकि कवक जो कि परपोषी हैं गति नहीं दर्शाते और इस कारण इन्हें जंतु अथवा पादप दोनों में श्रेणियों में नहीं रख सकते। तो ये कि एग्जाम्पल, कंट्रोवर्शियल एग्जाम्पल हो गया। तो ये विवादास्पद स्थिति नहीं रहे, इसके लिए हमें और आगे सोचना होगा। बैक्टीरिया और बीजीए की संरचनात्मक व्यवस्था अन्य जंतु कोशिका या वनस्पतियों से भिन्न है, इसलिए इन्हें शेष वनस्पति के साथ मान लिया जाता है। शेष वनस्पति के साथ इसको अपन मान सकते हैं, इसलिए इन्हें शेष वनस्पति के साथ मान लेना उचित भी नहीं है। और इस प्रकार उपरोक्त तथ्यों को या भ्रम को दूर करने के लिए हमने समय समय पर इस क्लासिफिकेशन में चेंज किया, अमेंडमेंट किया, संशोधन किया। और ईयर 1966 में हेकल, हेकल जो वेरी रिनॉल्ड प्रोफेसर थे, इन्होंने एक ही तीसरा समुदाय प्रोटिस्टा को बताया, जिसमें उसमें सभी एक कोशिकीय जीव रखे जो जंतु न जंतु न पौधे की श्रेणी में थे, जैसे कवक, जीवाणु, शैवाल, प्रोटोजोआ आदि। इन्होंने तो एक प्रोटिस्टा में इसको रख दिया। सन 1940 में माइक्रोस्कोप, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज के पश्चात यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक सेल्स को डिस्कवर किया गया, यूकैरियोटिक एंड प्रोकैरियोटिक सेल्स। और 1969 में आर एच विटेकर ने जीवों को उनके निम्नलिखित लक्षणों के आधार पर दोबारा से वर्गीकृत किया, जिसमें फर्स्ट ऑफ ऑल अपन कह सकते हैं कि स्ट्रक्चर ऑफ द सेल्स की कॉम्प्लेक्सिटी है, प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक सेल्स की अपन चर्चा करें। नेक्स्ट इसमें अपन आएगा कंसेप्ट, इसको लेंगे तो दूसरा कंसेप्ट आएगा कि यूनिसेलुलर जंतु हैं बहुत से और बहुत से मल्टी सेलुलर जंतु हैं और इनकी पोषण विधि भी साथ में आती है। तो विटेकर ने समस्त जीवों को निम्न पांच जगतों में विभाजित किया, जिनको मार्गुलिस ने 1982 में संशोधित किया था, मोनेरा, प्रोटिस्टा और प्लेंटी, फंजाई एंड एनिमोलिया।
एनिमल्स जिसको कहते हैं। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मोनेरा की बात करें अपन, मोनेरा यह है एक माइक्रोस्कोपिक प्रोकैरियोटिक जीवों का समूह है, जिसमें बैक्टीरिया और बीजीय को रखा गया है। इन सभी जीवों का केवल केंद्रक जो होता है वो अविकसित होता है, यानी कि पूरी तरह से मैच्योर नहीं होता, इमेच्योर होता है। ये स्वयंपोषी, सहजीवी, परपोषी, परजीवी प्रकार के हो सकते हैं। माइक्रोबैक्टीरियम है, नॉस्टॉक है, एनाबीना माइक्रोसिस्टिस है, ये इसके एग्जाम्पल के रूप में ले सकते हैं हम। और नेक्स्ट इसकी चर्चा करेंगे हम मोनेरा की सेल में बहुत सारे जो सेल ऑर्गेनिल हैं वो भी प्रेजेंट हो सकते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया है, न्यूक्लियस है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, इनका अभाव होता है और डीएनए केंद्रक में नहीं होता, बल्कि संपूर्ण सेल में फैला रहता है, बंद करके नहीं रहता। सेल में जो डीएनए है वो एक पेरिफेरी में नहीं रह करके संपूर्ण सेल में फैला रहता है और डीएनए के साथ प्रोटीन भी नहीं मिलेगी और गुणसूत्रों के अभाव के कारण इसमें स्पष्ट समसूत्री विभाजन और लैंगिक जनन भी नहीं होगा। यानी इसमें जो रिप्रोडक्शन है वो सेक्सुअल नहीं होकर के दूसरी तरह का हो सकता है और इसमें समसूत्री विभाजन भी नहीं होगा। इनकी सेल वॉल सेलुलोज से नहीं बनी होती और पॉलीसेकेराइड और पेप्टाइड से बनी होती है, जिसे म्यूरिन कहते हैं। मोनेरा मोनेरा आवासीय प्रकाश संश्लेषण करते हैं क्योंकि ये जल और CO2 को उपयोग नहीं कर पाते। दूसरा है प्रोटिस्टा। ये भी अति सूक्ष्म यूरोपिस्टिक जीव हैं। इनमें जंतु और पौधों का भेद नहीं होता, जंतु और पौधों का भेद नहीं होता किया जा सकता। ये प्रकाश स्वयंपोषी और अपघटक होते हैं। प्रकाश स्वयंपोषी और अपघटक, अपघटक माने अपघटन करने वाले, अपघटक भी इनको कह सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की चर्चा करेंगे अपन, तो ये यूकैरियोटिक जीव होते हैं। इनमें कशाब नाइन प्लस टू व्यवस्था के होते हैं और जैसे प्रोटोजोआ है, यूग्लीना है, एक कोशिकीय शैवाल है। दूसरी बात अपन करेंगे कवक या फंजाई की। ईस्ट के अतिरिक्त सभी जीव मल्टी सेलुलर क्लोरोफिल रहित या यूकैरियोटिक होते हैं। ईस्ट के अलावा, ईस्ट जो है अलग है, इसके अलावा मल्टी सेलुलर क्लोरोफिल रहित या यूकैरियोटिक होते हैं। क्लोरोफिल एब्सेंट होने के कारण ये अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते और अतः ये ऑटोट्रॉफिक होते हैं, स्वयं पोषी हैं। तो ये एक कवक युक्त या माइसीलियम होता है जो कि कार्बनिक पदार्थों जिन पर ये वृद्धि करते हैं से अपना भोजन पोषण अवशोषण द्वारा प्राप्त करते हैं। इनकी कोशिका भित्ति साइटिन की बनी होती है, काइटिन की बनी होती है। ये सेलुलोज की कमी से बनी होती है। ये बहुकेंद्रकीय ससीम केंद्र की होते हैं। उदाहरण कवक की बात हम कर सकते हैं इसमें उदाहरण के तौर पे। Fourth is fourth one is Plantae. ये बहुकोशिकीय है, यूकैरियोटिक जीवों का समूह है। अधिकांश स्वपोषित पौधे जिसमें क्लोरोफिल है पाए जाते हैं, जिसके अंतर्गत है क्लोरोफिल वाले पाए जाते हैं, परंतु कुछ पौधे परजीवी होते हैं। अधिकांश पौधे उत्पादक कहलाते हैं और स्वयं भोजन निर्मित करते हैं। शरीर में जड़ है, स्थापनांग, होल्ड टेस्ट या अन्य स्थिर करने वाले अंग जैसे एकोराइजा पाए जाते हैं। इसमें शैवालों के तीन शेष वर्ग को रोडोफाइटा और फियोफाइटा और क्लोरोफाइटा है, जिसमें मॉस आता है, ब्रायोफाइटा और आवर्त बीजी, वेस्कुलर संवहनी पादप, फर्न आदि रखे गए हैं। तो एनिमेलिया की बात करें अपन, इस जगत में बहुकोशिकीय बहुकोशिकीय पर उपभोक्ता जंतुओं को रखा गया है। इन जातियों में क्लोरोफिल एब्सेंट होता है तथा ये अपना भोजन जो हैं वो अंतर्ग्रहण करते हैं। अंतर्ग्रहण मीन्स क्या होता है? इनहेल करते हैं, इनहेल। तो इनहेल जब करते हैं तो इनमें एक विशेष प्रकार का अंतर इसमें मिल सकता है इनहेल करने वालों में। तो जैसे हाइड्रा है, हाइड्रा की बात कर सकते हैं और इसमें पैंथेरा लियो शब्द इसमें यूज कर सकते हैं। इनकी विशेषताएं होती है, ये बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक हैं।
विषमपोषी भी कह सकते हैं इनको, हेट्रोट्रॉफिक हैं। संवेदी अंगों से जुड़ी इनमें नर्वस जो सेल हैं, तंत्रिका सेल हैं, वो मिलती हैं। गमन हेतु पेशियां हैं, द्विगुणित अवस्था है इनकी, प्रकाश संश्लेषण एब्सेंट होता है, सेल वॉल एब्सेंट होती है। तो पूर्व के मेटाजोआ व पंच जगत के एनिमिलिया आपस में समान होते हैं। ये बात अपन कह सकते हैं कि दोनों में समानता है। तो इस एनिमिलिया जगत को तीन उपजगतों में बांटा गया है। फर्स्ट जो इसको कह सकते हैं अपन, पहला है एग्नोटोजोआ, संघ मीजोजोआ, जिसके अंतर्गत है, जिसमें इन्वर्टिब्रेट आदि के ऊतकों और देह द्रवों की तरह पर परजीवियों की भांति कार्य करते हैं। दूसरा है पैराजोआ, इसमें पोरीफेरा, इसके शरीर पर अनेक छिद्र होते हैं, वो रखा गया है। तीसरा है यूमेटोजोआ, इसमें सभी उच्च श्रेणी के जंतु रखे गए हैं जिनको रेडिएटा और बाइलेटेरिया में विभाजित किया गया है। Thank you.